सावन के चौथे सोमवार जिला उन्नाव के प्रसिद्ध धार्मिक स्थल शिवबाड़ी गगरेट में श्रद्धालुओं का तांता लगा रहा। आपको बता दें कि सावन माह के चलते बड़ी ही दूर दराज से लोग यहां से 6000 साल पुराने शिव मंदिर में धरती में समाये हुए शिवलिंग के दर्शन करने के लिए पहुंचे। मंदिर की मान्यता यह है कि यहाँ पर भगवान शिव ने द्रोणाचार्य को बाल रूप में दर्शन दिए थे और बैसाखी पर्व के एक शनिवार छोड़कर अगले शनिवार भगवान स्वयं यहाँ पर भक्तों को दर्शन देते हैं एवं उसी उपलक्ष्य पर यहाँ पर विशाल मेले का भी आयोजन किया जाता है। गौरतलब है कि यहाँ पर ये मंदिर स्थापित है, उसके आसपास घना जंगल है और इस मंदिर के चारों दिशाओं में चार शमशान घाट और चार प्राचीन कुएं भी स्थापित हैं।
सावन के चौथे सोमवार आज हम पहुंचे हैं Una जिला के गगरेट विधानसभा क्षेत्र के अधीन आते गांव अम्बोटा में, जहां पर प्राचीन शिव मंदिर है। द्रोण मंदिर के नाम से भी ये विख्यात है और पूरे उत्तर भारत से यहाँ पर श्रद्धालुओं का तांता, सावन का महीना हो चाहे शिवरात्रि का पर्व हो, तो यहाँ देखने को हर समय मिलता है। पर लेकिन इस मंदिर की खासियत क्या है, भव्यता क्या है, उससे भी आपको अवगत करवाते हैं। ये मंदिर जो है 6000 वर्ष पुराना बताया जा रहा है और यहाँ पर बाल अवस्था से जो है भगवान भोलेनाथ के दर्शन होते हैं। द्रोण ऋषि ने यहाँ पर जो है, द्रोणाचार्य ने जो है यहाँ पर पूजा अर्चना की थी और उसके उपरांत यहाँ पर भगवान भोलेनाथ ने दर्शन दिए थे। यहाँ पर विशाल मेले का आयोजन भी जो है बैसाखी के एक शनिवार छोड़कर दूसरे शनिवार जो है वो किया जाता है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस मंदिर के चारों दिशाओं में चार कुएं हैं, चार शमशान घाट हैं और घना जंगल है। कोविड के कारण यहाँ पर अभी श्रद्धालुओं की ज़्यादा आवाजाही नहीं है, लेकिन स्थानीय लोग रोज़ की तरह यहाँ पर पूजा अर्चना करते हैं। कैमरा पर्सन ज्योति सियाल के साथ जनता टीवी के लिए Una से पंकज गतना की रिपोर्ट।